नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी Blouse में बाजू लगाना बहुत ही आसान और सरल तरीके से। तो देखिए, ये हमारा जो Blouse है इसको पहले हम उल्टा कर लेंगे और आरोमल को नापेंगे। अब देखिए, यहाँ से हमें आरोमल की इस, इस तरीके से लंबाई का नाप लेना है, कितनी आरोमल है। तो देखिए यहाँ पे ये नौ इंच आ रहा है, इस तरीके से नापना है और इस तरीके से ये नौ इंच आ रहा है। तो ये जो कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हमें बाजू निकालनी है। अब देखिए इस कपड़े की हम चौड़ाई देख लेंगे। तो इसकी देखिए चौड़ाई तो काफ़ी है, बीस इंच है। तो हमें तो कपड़ा चाहिए वो अठारह इंच का चाहिए, तो इस कपड़े को हम डबल कर लेंगे। अब जैसे यहाँ पे हम तुरपाई करेंगे, सिलाई करेंगे, तो इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे डेढ़ इंच। ये डेढ़ इंच हम अलग रख देंगे। डेढ़ इंच का निशान लगाने के बाद अब जैसे हमें अपनी लंबाई चाहिए आठ इंच या नौ इंच, उतना निशान लगा लेंगे। तो हम यहाँ पे नौ इंच रखेंगे लंबाई, तो यहाँ पे निशान लगाएंगे नौ इंच पे। अब देखिए बाजू की कटिंग हमें कैसे करनी है, यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच। ये हमने तीन इंच पे निशान लगा लिया। इसके बाद देखिए हमें इस तरीके से ले जाना, इस तरीके से, इस तरीके से। तो देखिए इंची टेप को अगर हम नापते हैं तो इस तरीके से हम निशान लगा लें यहाँ पे क्रॉस में तिरछा निशान, तो ये यहाँ पे आठ इंच आ रहा है। अगर आप इस तरीके से लगाना चाहें तो ये देखिए इस तरीके से गोलाई में ये निशान हो जाएगा। अब हमें चौड़ाई जैसे अठारह इंच की चौड़ाई चाहिए तो नौ इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेंगे चौड़ाई। अब हमें अपनी मोरी का नाप लेना है, तो जैसे हमारी बारह इंच की मोरी है तो यहाँ पे हम छः इंच ये मोरी का निशान लगा लेंगे इस तरीके से। तो ये तो फिटिंग की हो गई। अब एक इंच हमें चाहिए यहाँ पे गुंजाइश, या डेढ़ इंच, जितनी भी आप गुंजाइश रखें उतना ले सकते हैं। अब देखिए कटिंग देखिए कैसे कटिंग करनी है। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा हमें इस तरीके से देखिए गोलाई में। अब देखिए यहाँ पे चौड़ाई रखेंगे, जो हमारे आरोमल है उसको हम देखिए जब लगाएंगे बाजू, जब इस तरीके से नाप लेंगे। तो ये देखिए अभी तो थोड़ा सा चौड़ाई ज़्यादा ही लग रही है बाजू की, तो जब हम लगाएंगे इसको तब नापेंगे। तो देखिए पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे जो हमारी ये मोरी है तो इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हमारी जो फिटिंग की सिलाई है इसको खोल लेंगे। आधा इंच या एक इंच हमें खोलना है सिलाई। अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसको नापेंगे इस तरीके से।
अब देखिए, अब हम नाप रहे हैं तो यहाँ पे देखिए बड़ा हो रहा है। मैं हर तरीके से आपको समझा रही हूँ, जैसे अगर चौड़ाई बड़ी है तो उसको कैसे करना है सही। तो हमें ये देखना है, यहाँ पे हमारी ये चौड़ाई है वो है ढाई इंच बड़ी, क्योंकि सीधा सिंपल तो आप नहीं लगा पाएंगे। तो मैं ये आपको समझा रही हूँ कि अगर हमारी ये चौड़ाई बड़ी है तो आ, इस तरीके से हम इसको काट लेंगे और हमेशा हमें चौड़ाई ज़्यादा ही काटनी है। तो ये देखिए कट गया। अब हम दोबारा से नापेंगे इसको। नापने के बाद जब बाद में हम सिलाई लगाएंगे, अब हमारी ये बाजू की चौड़ाई बराबर रहेगी और बाजू को हमें खींचना नहीं है, बाजू को हमें खींचना नहीं है, बस आरुमल के ऊपर रखना है और सिलाई लगानी है। अगर आप पे जैसे बाजू लगाना नहीं आता है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देखें और वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और उसके बाद जो ऊपर आएगा वीडियो लिख के उसके ऊपर क्लिक कीजिए, हमारा पूरा चैनल आ जाएगा। तो उसमें आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और बहुत ही आसान और सरल तरीके से। अगर आप पे Stitching नहीं आती है तो Stitching का लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगी, आप उसमें देख लें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।